हालो एंड वेल्कम टुश्टरिटिफोर एचार तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे रीजिनिंग के सेशन में तो रीजिनिंग में जैसा कि आप लोगों को पता है हम नॉन बर्मिल रीजिनिंग कर रहे हैं और लाश्ट सेशन में हमने ग्रूप और फिगर नाम में तो मैट्रिक्स से रिलेटेड हमने पहले देखिए होंगे मैट्रिक्स से रिलेटेड कुछ ऐसे होते थे हैं ना यह पढ़ा हुगा है हमने पहले भी है बहुत सारे कॉलम्स दिए रहते थे थे इस तरह की मैट्रिक्स बनी रहते थे हैं ग्रेड बनी रहते थे थे जिसमें क्या होता था की वही आओ ठीक है और कि अधिक्राइब और अधिक्राइब पूछा जाता था कि इसमें कौन सा आएगा तो आपके सामने कहीं सारे ओप्सेंद्द देदिये होते थे थे हैं ना टीव अधिक्राइब अधिक्राइब करते थे जैसे यह त्री है त्री फॉर शिक्स में तो कुछ नहीं लग रहा है था री में एक जोड़ा चार बन गया दो जोड़ा चे बन गया बटिसमें चीव त्री में त्रीका मुल्टिप्लाई किया यानिकी स्कौर है त्री का क्यूब है तो किदना होता है याने यहां पे चाहिए तो option D हमारा answer होगा, तो इसी तरह की जो matrix है, वो अब non-verbal में इस्टेमाल की जाएगी, बट non-verbal में, इन numbers की जगे क्या हो सकता है, figures हो सकते हैं, तो इसलिए इसको नाम क्या दिया गया है, figure matrix नाम दिया गया, या फिर 10 plus 2 ले लो, MTS ले लो, बहुत सारे question, figure matrix से पूछे जाते हैं, तो इसी तरह है, इसी pattern पर हम लोग solve करेंगे, इसी तरह का pattern एक matrix दे के रखी होगी, एक figure missing होगा, वो figure किसमें दे के रखा होगा, और option में रखा होगा, और उस figure को pattern के insert draw करेंगे, जैसे हमने इस में pattern में देगा, ठीक है, तो चलिए, देखो example में कैसे होता है, चलिए, सुरू करते हैं, कर दांक, धंड़र कर दूंदा करते हैं, कर दांक, झाल झाल तो कर लए है रहा पे क्या है तो प्रॉल्ट प्रॉल्ट यह फ्रीज्ट ग्रीज्ट ग्रीज्ट झाल झाल जाल झाल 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 झाल